Hello guys, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं कि सिंपल सी जापानीज को कैसे बोला जाता है। जैसे कि मेरा नाम विशाल है, अगर मैं बोलूं कि मैं विशाल हूं या फिर मैं बोलूं कि मैं विशाल नहीं हूं, और अगर मैं बोलूं कि मैं एक स्टूडेंट हूं या फिर मैं एक स्टूडेंट नहीं हूं, नेगेटिव और पॉजिटिव सेंटेंसेस को आज हम जापानीज में सीखने वाले हैं कि इनको कैसे बोला जाता है। और अगर आप किसी से पूछोगे कि आप क्या आप स्टूडेंट हैं, तो अगर वो बोलेगा कि हाँ मैं स्टूडेंट हूं, इसको कैसे बोलना है। अगर वो बोलेगा कि हाँ नहीं मैं स्टूडेंट नहीं हूं, I am not a student, I am a teacher, तो उसको जापानीज में कैसे बोलना है। तो इन सभी चीजों को जापानीज में कैसे बोलना है आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं, easy Japanese. So let's start this video. So आप अपनी स्क्रीन पे देख ही सकते हैं कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि I am Vishal, वाताशिवा विशाल देश। वाताशी मतलब आई, वा is a particle, ये एक पार्टिकल है जो सब्जेक्ट के साथ लगता है, इसको जस्ट वाताशी के साथ ही यूज करना होता है। So Vishal is my name and देश, इसको सिंपली आप याद कर सकते हैं कि ये है, है, है की जगह पे यूज होता है। और अगर पूरा सेंटेंस देखें तो वाताशिवा, वाताशिवा, इसको पूरा इकट्ठा बोलना है, वाताशिवा विशाल देश। सो आगे कई सारे वर्ड्स हैं जो आप इस नाम की जगह पे रख के यूज कर सकते हैं, जैसे I am a student, so वाताशिवा student देश। I am a teacher, वाताशिवा teacher देश। I am a doctor, वाताशिवा doctor देश। इन सभी नाउन्स को आप इसकी जगह पे यूज कर सकते हो। सो, इसी तरह से वाताशिवा चाइल्ड देश, वाताशिवा एम्प्लॉय एंड सो इसी तरह आप इसको यूज कर सकते हैं। सो, इसी तरह आपको अगर नेगेटिव सेंटेंस बोलना है कि I am not Vishal, वाताशिवा विशाल जा अरिमासेन या फिर देवा अरिमासेन, इन दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हो। बेसिकली जो कॉमनली यूज होता है वो होता है जा अरिमासेन, जा अरिमासेन। और जो देवा अरिमासेन है वो यूज होता है जब आप पोलाइटली किसी के साथ बात कर रहे हो तब। अगर आप सीनियर के साथ बात कर रहे हो तो उनके साथ आप देवा अरिमासेन का यूज कर सकते हो, बट बेसिकली जो यूज होता है वो सिर्फ जा अरिमासेन का ही होता है।
सो, इसी तरह आप अलग अलग तरह से सेंटेंस बना के देख सकते हो कि वाताशिवा, अगर आप बोलना चाहोगे I am not a student, then वाताशिवा स्टूडेंट जा अरिमासेन, वाताशिवा स्टूडेंट देवा अरिमासेन। सो इसी तरह से आप अलग अलग सेंटेंस, जैसे कि वाताशिवा टीचर देवा अरिमासेन, मैं टीचर नहीं हूँ। वाताशिवा डॉक्टर जा अरिमासेन, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, I am not a doctor, I am not a child. इसी तरह आप अलग अलग नाउन्स को इसमें पुट करके अपना प्रैक्टिस कर सकते हो जापानीज को। सो, अब मैं बताने वाला हूँ कि ये जो हमने नाउन्स पढ़े हैं इनको जापानीज में क्या बोलते हैं। सबसे पहले है स्टूडेंट। स्टूडेंट को बोलते हैं गा कु से ई, गाक्सेई, गा कु से ई, गाक्सेई। टीचर को बोलते हैं सेंसेई, सेंसेई। और जब टीचर अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है तो वो खुद को ख्योशी बोलता है, ख्योशी, ख्योशी। अभी आप बोलोगे कि सेंसेई और ख्योशी में फर्क क्या है? ये सिर्फ इतना ही फर्क है कि जब हम बोलते हैं कि वो एक टीचर है, वो एक टीचर है, तो हम सेंसेई यूज करेंगे। जब वो, जब आप खुद एक टीचर हो तो अपने आप को जब इंट्रोड्यूस करोगे तब आप ख्योशी ही बोलोगे। सो, इसमें ज़्यादा कंफ्यूज होने की बात नहीं है, आप सिर्फ इतना याद रखिए कि आपको अभी सेंसेई ही बोलना है, sensei. So the next noun is Isha, doctor, Isha, Isha. And next is child, kodomo, kodomo, kodomo. Next is employ. जब आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो तो उसको बोलते हैं खाइशा इन, खाइशा इन। खाइशा बोलते हैं कंपनी को और इन बोलते हैं एम्प्लॉय को। कोई भी बंदा जब उसमें वर्कर होता है, काम कर रहा होता है, कंपनी में काम करने वाला बंदा, उसको खाइशा इन। नेक्स्ट is होन। होन बुक, बुक को बोलते हैं होन।
सो आई थिंक आपको बहुत क्लियरली पता चल गया होगा कि इन नाउन्स को जापानीज में कैसे बोलते हैं। तो अब आप अपने सेंटेंसेस को खुद ही बना सकते हैं। जैसे कि अभी अगला सेंटेंस है कि आर यू अ स्टूडेंट, क्या आप स्टूडेंट हैं? तो इसको बोलते हैं, सबसे पहले है अनाता, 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 इसको बोलते हैं यू, तुम, ओके। अनाता वा, ये वा होगा पार्टिकल जो इसके साथ लगेगा। स्टूडेंट, देश, देश का मतलब है और का है क्या, इसको हिंदी में याद रखना तो बहुत ही सिंपल है, है क्या, आप स्टूडेंट हैं क्या। So are you a student हम ऐसे बोल सकते हैं। अगर आपको टीचर बोलना होगा कि आप टीचर हैं क्या, तो आप बोल सकते हैं अनाता वा टीचर देश का, और टीचर को जापानीज में बोलते हैं सेंसेई। तो आप बोल सकते हैं, पूरा सेंटेंस बनेगा अनाता वा सेंसेई देश का, क्या आप टीचर हैं। सो, इसी तरह से आप और और जो भी मैंने आपको नाउन्स बताई हैं उनको इसमें पुट करके देख सकते हो, क्या आप स्टूडेंट हैं, क्या टीचर हैं, क्या क्या आप बच्चे हैं, क्या चाइल्ड हैं, क्या आप बुक हैं क्या, बट बुक को नहीं बोलना है। अब जब आपने किसी से सवाल पूछा है कि आर यू अ स्टूडेंट, अनाता वा स्टूडेंट देश का, तो आपको जो रिप्लाई करना है उस क्वेश्चन के लिए रिप्लाई करना है, पहला होगा yes I am a student, hi, yes को बोलते हैं हाई, हाई, हाई। सो आप बोलोगे कि हाई, आगे आप बोलोगे कि I am a student. I am student कैसे बोलते हैं ये मैं आपको पीछे बता चुका हूं, आप खुद ही प्रैक्टिस कर सकते हो। नेक्स्ट इज, अगर आपने बोलना हो no I am not a student, फिर आप बोलोगे ई ए। नो को बोलते हैं E E A, E A, I am not a student वो कैसे बोलते हैं आपको मैंने पहले ही बता दिया है, वाताशिवा स्टूडेंट जा अरिमासेन। सो सो अगर आप बोलते हैं कि I am not a student, फिर आप ये भी तो बताते हैं कि मैं हूं कौन। सो, आप बोलते हो कि आई एम अ टीचर, तो आई एम अ टीचर बोलना कैसे है ये आपको मैंने पहले ही बता दिया है। सो आई होप कि आपको ये पैटर्न समझ में आ गया होगा कि जब आप क्वेश्चन करोगे तो कैसे क्वेश्चन करोगे और उसके आंसर्स किस तरह से देने हैं। दोनों के दोनों आंसर्स जो हैं, पहला yes I am a student और no I am I am not a student I am a teacher, तो ये तीनों लाइंस को कैसे बोलना है आई थिंक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा अब तक।
अभी आपके लिए ये होमवर्क है छोटा सा, आपको सेवन सेंटेंसेस बनाने हैं इन्हीं नाउन्स को यूज करके जो मैंने आपको बताई हैं और इन्हीं पैटर्न को यूज करके जो आपको मैंने अभी बताए हैं इस लेक्चर में। आपको सारे के सारे सेंटेंस बनाने हैं, जैसे कि I am a student, I am a teacher, तो कैसे बोलना है उसको, कैसे बताना है। और आई थिंक इसके बाद आपको बहुत ही आसानी से ये बन जाएंगे आपसे सेंटेंस। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए सायोनारा।